हाय एवरीवन, तो आज हम सीखने वाले हैं कि हम MS Word application में Find and REPLACE command को कैसे यूज़ करते हैं। Find and REPLACE command रहेंगे Home Tab के एडिटिंग ग्रुप में। So let's see how to use them. For example, समझिए कि हम एक बड़ी सी डॉक्यूमेंट में वर्क कर रहे हैं और हमें उस डॉक्यूमेंट में एक वर्ड ढूंढना है। सो, उस पर्टिकुलर वर्ड को ढूंढने के लिए हम फिर से तो पूरी डॉक्यूमेंट रीड नहीं कर सकते हैं ना। सो, अगर हमें हमारे डॉक्यूमेंट में कुछ वर्ड्स Find करना है तब हम यूज़ करते हैं Find command. Find command की हेल्प से हम उस वर्ड को आसानी से ढूंढ सकते हैं। सो, यहाँ पर कुछ टेक्स्ट है और यह इंफॉर्मेशन रिलेटेड है टेलीफोन से। अब हमें इस डॉक्यूमेंट में एक वर्ड ढूंढना है। यहाँ पर है फाइव पेजेस। फॉर एग्जाम्पल, हमें यहाँ इस डॉक्यूमेंट में ढूंढना है टेलीफोन। इस वर्ड को हमें ढूंढना है। सो, इस वर्ड को Find करने के लिए हम यहाँ पर एडिटिंग ग्रुप में आकर Find कमांड पर क्लिक करेंगे। सो, आप देखिए यहाँ Find का नेविगेशन पेन लेफ्ट साइड में ओपन हुआ है और यहाँ इस बॉक्स में आपको जो भी वर्ड Find करना है उसे आप एंटर करें। सो, हम यहाँ पर एंटर करेंगे टेलीफोन। अगर वह वर्ड जो भी हम ढूंढ रहे हैं उस डॉक्यूमेंट में रहेगा तब वह येलो कलर में हाईलाइट किया हुआ हमें नजर आएगा और वह उस वर्ड के रिजल्ट की प्रीव्यू हम यहाँ नेविगेशन पेन में भी देख सकते हैं। हम ढूंढ रहे हैं टेलीफोन और वह वर्ड इस डॉक्यूमेंट में 11 टाइम्स है और वह येलो कलर में डिस्प्ले हो रहा है। सो, यहाँ पर ऐसा इन रिजल्ट को चेक करने के लिए आप एक वर्ड से दूसरे वर्ड पर जंप कर सकते हो इन एरोज को यूज करके, इस तरह से। सो, इस तरह से हम Find कमांड को यूज करते हैं एक वर्ड को Find करने के लिए। सो, आप सोच रहे होंगे कि इतना आसान है एक वर्ड को Find करना। वेट वेट वेट, अभी ये टॉपिक ख़त्म नहीं हुआ है। यहाँ पर आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है। वो चीज़ क्या है अभी हम देखेंगे। सो, उसके लिए हम यहाँ पर दूसरा एग्जाम्पल लेंगे। अब हम यहाँ पर सर्च करेंगे फ़ोन। सो, अब हम इसे कट करेंगे और हम यहाँ पर एंटर करेंगे फ़ोन। सो, आप देखिए यहाँ पर हमारा रिजल्ट येलो कलर में डिस्प्ले हो रहा है। क्या आपने एक बात नोटिस की है? यहाँ पर हम ढूंढ रहे हैं फ़ोन, पर यहाँ पर येलो कलर में जो डिस्प्ले हो रहा है वो वर्ड्स देखिए आप। यहाँ पर टेलीफोन, टेलीफोन में है सो फ़ोन येलो कलर में डिस्प्ले हो रहा है, माइक्रोफोन हाईलाइट हुआ है, ईयरफोन हाईलाइट हुआ है। सो, यहाँ पर जो वर्ड हमें Find करना है वो है P H O N E, पर यहाँ पर जो रिजल्ट बता रहा है वह फ़ोन दूसरे वर्ड से अटैच किया हुआ बता रहा है। सो, कभी-कभी ऐसा होता है कि हम जो वर्ड ढूंढ रहे हैं वो किसी दूसरे वर्ड से अटैच किया हुआ रहता है। यहाँ पर Find करने में तो आसान रहेगा, पर हम इस वर्ड को दूसरे वर्ड से रिप्लेस करना चाहेंगे तब यह बहुत मुश्किल हो जाएगा। सो, इस सिचुएशन में हमें क्या करना है? अगर हमें एग्जैक्टली वही वर्ड चाहिए जिसे हम ढूंढना चाह रहे हैं तब हमें यहाँ सर्च फॉर मोर थिंग्स के ड्रॉप डाउन एरो पर क्लिक करना है और यहाँ पर क्लिक करना है ऑप्शंस पर। सो, यहाँ पर Find ऑप्शंस का डायलॉग बॉक्स ओपन हुआ है। आप यहाँ पर इस बॉक्स को चेक कीजिए, Find होल वर्ड्स ओनली। तब Find कमांड वही वर्ड को ढूंढेगा जो हम एग्जैक्टली ढूंढना चाह रहे हैं। सो, अभी हमने इस बॉक्स को चेक किए हैं, देन हम यहाँ क्लिक करेंगे ओके पर। सो, अब हम यहाँ पर एंटर करेंगे फ़ोन।
सो, आप देखिए यहाँ पर रिजल्ट बता रहा है ओनली वन रिजल्ट। सो हम फ़ोन वर्ड को ढूंढ रहे हैं और वह इस डॉक्यूमेंट में सिर्फ एक बार है और वह वर्ड हमें यहाँ येलो कलर में हाईलाइट किया हुआ डिस्प्ले हो रहा है, राइट। सो जब हम Find एंड REPLACE command को यूज़ करते हैं तब हमें ये बात ध्यान में रखनी है। सो, अगर यहाँ पर इस Find के नेविगेशन पेन को क्लोज करना है तब हमें यहाँ पर क्लिक करना है क्लोज पर, तब वह Find का नेविगेशन पेन क्लोज हो जाएगा और यहाँ पर जो भी टेक्स्ट हाईलाइट किया हुआ है वो ऑटोमेटिक से रिमूव हो जाएगा। और यहाँ Find कमांड का शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस एफ। आप अपने कीबोर्ड से control plus F button press करके भी इस Find कमांड के नेविगेशन पेन को एक्सेस कर सकते हो। सो, ये था Find। सो, अब हम देखेंगे Find and REPLACE। For example समझिए कि आप एक डॉक्यूमेंट में वर्क कर रहे हो और उस डॉक्यूमेंट में आप कई कई प्लेसेस में एक वर्ड की जगह दूसरी वर्ड एंटर कर दिए हो, या फिर आप उस डॉक्यूमेंट में कई प्लेसेस में रॉन्ग स्पेलिंग एंटर कर दिए हो। अब हमें उस मिस्टेक को राइट करना है। जो भी मिसस्पेलिंग या फिर जो भी मिस्टेक हमने हमारे डॉक्यूमेंट में किए हैं उसकी प्लेस में हमें सही वर्ड एंटर करना है। सो, एक वर्ड की प्लेस में अगर हमें दूसरी वर्ड रिप्लेस करना है तब हम यूज़ करते हैं Find and REPLACE command. So अब हम देखेंगे कि हम रिप्लेस कमांड को कैसे यूज़ करते हैं। सो, उससे पहले आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर है पी एच एन। एक्चुअली हमें यहाँ पर टेलीफोन एंटर करना था। जस्ट आपको यहाँ रिप्लेस कमांड किस तरह से यूज़ करते हैं ये दिखाने के लिए हमने यहाँ पर स्पेलिंग मिस्टेक किए हैं। सो, इस पी एच एन को, इस P H N spelling mistake को हमें रिप्लेस करना है टेलीफोन से। सो, उसके लिए हम यहाँ पर क्लिक करेंगे रिप्लेस कमांड पर। सो, आप देखिए यहाँ पर Find एंड REPLACE का डायलॉग बॉक्स ओपन हुआ है और यहाँ पर है Find व्हाट। हम जिस वर्ड को भी ढूंढना चाह रहे हैं उसका नाम आप यहाँ पर एंटर कीजिए। अगर एग्जाम्पल के तौर पर कहा जाए तो यहाँ पर आप उस रॉन्ग वर्ड को एंटर कीजिए। तो हम यहाँ पर Find व्हाट की प्लेस में एंटर करेंगे पी एच एन को। आप यहाँ पर देखिए ऑप्शंस होल वर्ड्स। सो जब हम Find कमांड यूज़ कर रहे थे एक वर्ड को Find करने के लिए, वहाँ पर ऑप्शंस में हम इस बॉक्स को चेक किए थे Find होल वर्ड्स ओनली, और वो यहाँ पर डिस्प्ले हो रहा है। उसके लिए आप यहाँ मोर पर क्लिक करके देख सकते हो। यहाँ पर देखिए Find whole words only. So यहाँ पर वही एग्जैक्ट वर्ड को ढूंढेगा जो हम ढूंढना चाह रहे हैं। सो नेक्स्ट है रिप्लेस विथ। हम उस वर्ड को किस वर्ड से रिप्लेस करना चाह रहे हैं। इस P H N spelling mistake को हमें रिप्लेस करना है टेलीफोन से। सो हम यहाँ पर एंटर करेंगे टेलीफोन। सो ये एंटर करने के बाद आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर तीन ऑप्शंस है, replace, replace all, find next. So हम ये वन बाय वन देखेंगे। अब यहाँ पर टेलीफोन एंटर करने के बाद हम यहाँ पर क्लिक करेंगे Find नेक्स्ट पर। सो यहाँ पर Find नेक्स्ट पर क्लिक करने से वह उस वर्ड को हाईलाइट करता है जिसे हमें रिप्लेस करना है।
सो, अब हमें यह चांस मिलता है कि हम उस वर्ड को चेक कर ले कि यही वर्ड है जिसे हमें रिप्लेस करना है। सो, ये चेक करने के बाद आप यहाँ क्लिक करें रिप्लेस पर, तब वह वर्ड रिप्लेस हो जाएगी। इसी तरह आप एक एक वर्ड को चेक करके रिप्लेस कर सकते हो। सो, ये एक मेथड है। अगर आप आपके डॉक्यूमेंट में सारे वर्ड्स को एकदम से रिप्लेस करना चाहोगे तब आप क्लिक कर सकते हो रिप्लेस ऑल पर। सो, अभी आप समझ गए होंगे रिप्लेस और रिप्लेस ऑल के बीच का डिफरेंस। सो, यहाँ पर हमें दो तीन वर्ड्स को रिप्लेस करना है तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे रिप्लेस पर। रिप्लेस, नाउ डन। अब यह वर्ड्स रिप्लेस हो चुके हैं। हम यहाँ पर क्लिक करेंगे क्लोज पर। सो, यहाँ रिप्लेस कमांड की शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस एच। आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस एच प्रेस करके भी इस Find एंड REPLACE कमांड के डायलॉग बॉक्स को एक्सेस कर सकते हो। सो, अब हम प्रेस करेंगे कंट्रोल प्लस एच। सो आप देखिए यहाँ पर Find एंड REPLACE कमांड का डायलॉग बॉक्स ओपन हुआ है। सो, यहाँ पर एक और छोटा सा टॉपिक है जिसे हमें कवर कर लेना चाहिए, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है गो टू। आप यहाँ पर देखिए गो टू। इस गो टू ऑप्शन की हेल्प से हम हमारे डॉक्यूमेंट्स में जहाँ पर भी हो, जिस पेज में हम जाना चाहेंगे उस पेज में या फिर जिस लाइन में हम जाना चाहेंगे उस लाइन में हम डायरेक्ट से जा सकते हैं इस गो टू कमांड की हेल्प से। सो, आप देखिए यहाँ पर गो टू है, हम यहाँ पर क्लिक करेंगे। सो, हमें यहाँ पर इतने ऑप्शंस है। यहाँ पर पूछ रहा है गो टू व्हाट, हमें कहाँ पर जाना है, हमें किसी पेज पे जाना है या फिर किसी लाइन पे जाना है या फिर किसी सेक्शन पे जाना है and so on. For example हम यहाँ पर पेज सेलेक्ट करेंगे, हम जाना चाहेंगे पेज नंबर फाइव पर, तो हम यहाँ इस फील्ड में एंटर करेंगे फाइव
और यहाँ पर हम क्लिक करेंगे गो टू पर।
सो, आप देखिए हमारा कर्सर यहाँ पर पेज फाइव में आ चुका है। सो, इसी तरह आप जिस भी पेज में जाना चाहोगे आप गो टू कमांड की हेल्प से जा सकते हो। सो नेक्स्ट हम एक और एग्जांपल देखेंगे। अब हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे लाइन। अगर आपको आपके डॉक्यूमेंट में किसी भी लाइन पर जाना है आप उसका नंबर यहाँ पर एंटर करें, आप डायरेक्ट से वहाँ पर जा सकते हो। सो, हम यहाँ पर एंटर करेंगे फाइव
और यहाँ पर हम क्लिक करेंगे गो टू पर।
सो आप देखिए हम नंबर फाइव लाइन पर आ चुके हैं, राइट। सो इस तरह से हम गो टू कमांड को यूज़ करते हैं। सो अब हम इसे क्लोज करेंगे। गो टू कमांड की शॉर्टकट की है control plus G. Control plus G. आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस जी प्रेस करके भी इस कमांड को एक्सेस कर सकते हो। सो, इस तरह से हम इन कमांड्स को यूज़ करते हैं।